बिसमिल्लादा अफ्ञान रहीम विए एक्सरसाइज 3.3 पर फॉस्टन सौवल कर चुके हैं आज के लेक्सें में हम क्वेशन नबर 3 और 4 सौवल करते हैं वेस्टन नूमर 3 की स्टेपन रहे हैं फाइंड न मीन प्रपोर्शनल ब्रॉटी और 45 मेन प्रपोर्शनल हमने अल्रडी जिसक्स किया था तो 40 और 20 और 45 के दिरम्यान मेन प्रपोर्शनल आपने स्पोस्ट मालूं करना है तो अगर हम यह स्पोस्ट करने है लेट भी मेन प्रपोर्शनल तो क्या होगा फिर याद है कुछ 20 रेशो मीन प्रपोर्शनल मीन रेशो 45 मीन का मतलब याद है कल हमने पड़ा दिरम्यान वलाएगा चीच है अब इसमें आपको याद होगा क्या होता होता है product of extremes and product of means तो वो अगर हम लगाएं product of means is equal to product of extremes तो product of means क्या है बी इंटू बी product of extremes क्या है 20 इंटू 45 यह आजाता है प्लस माइनस 30 यह यह आदी है क्यलकोटर से चेक करें जब आप स्केर उढ़ेंगे तो प्लस माइनस 30 यह आएगा इस सेगिंड पार्ट में भी अगर आप इसका means पोस्ट करते हैं तो सेगिंड पार्ट में फिर क्या करना है आपने वो है 20 एक्स क्यूब वाई 5 रेशो बी पर्पोर्शन बी रेशो 5 एक्स 7 वाई चो कि mean कह रहा है माई find करना है तो इसमें आप क्या करना है फिर product of means should be equal to product of extremes तो यह वैसे आपने फार्मला ज़रूर दिखना होता है यह बरना इसके number कर जाएंगे product of means is equal to product of extremes तो यह b into b is equal to 20 x cube y 5 into 5 x 7 into y लिया जाता है b square is equal to 20 into 5 100 x की 3 और x की power 7 x एस पर 10 होजेगी और y क्या आजेगा 6 तो अगर आप बी लेंगे तो plus minus क्या होगा 100 का square root 10 x की power 10 का square root लेंगे तो वो 2 से ड्वाइड करेंगे तो x की power 5 रह जाएगी y की power 6 का लेंगे तो वो क्या आएगा y की power 3 यह इसका अंसर होगा नेक्स्ट थर्ड पार्ट है इसने भी आप सोस कर लेती हैं let be be the required mean then क्या होगा जी required mean अगर है third part में then 15 P4 Q RQ ratio B proportion B ratio 15 P4 Q RQ 135 यह questions आपको आजाने चाहिए भई R7 तो फिर product of means is equal to product of steams इन दोनों की product आजेगी B into B और इन दोनों की product आजेगी 15 P4 Q R Q into 135 Q 5 R7 यह तो 20 square आजाएगा 15 को जरा 135 से multiply कर दें 15 into 135 दोनों की मालूम करें आप भी चेक करें जी 20 25 यह यह अच्छा P4 यह आएगा यह Q की पावर 1 है और Q की पावर 6 हो जाएगा R3 और R की पावर 7 R10 हो जाएगा अब जब आपने B लेना है तो plus minus अब आप जरा 20 25 का square root भी लेके दिखाएगा 45 और यह P4 का क्या square root आएगा P square Q6 का क्या square root Q3 R10 का क्या आएगा R5 यह इसका B की value आएगा next fourth part है उसमें भी आप suppose करते हैं let B be the required mean then गया जाता है x square minus y square ratio B proportion B ratio x minus y over x x plus y x square minus y square ratio B proportion B ratio x minus y over x plus y formula फिर वही है product of means means is equal to means product of extremes product of means means mean के B into B and product of extremes mean के x square minus y square into x minus y over x plus y यहां से सिदा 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 b square बन जेगा इसके आप फेक्टर बनाए x plus y into x into x minus y और यहां से x minus y over x plus y यह x plus y कट गया B square आपके पास आगया x minus y square तो square rule नेंगे तो B आजेगा आपके पास plus minus x minus y और यह ब्रेकर लगानी इंतहाई जरूरी है यहां पे ब्रेकर जरूर लगानी B square की value आई है x minus y square तो square rule लेने से भी आगया plus minus x minus y तो यह तो था third question जिसके four parts है इनमें हमने mean point करना था अब next question four देखते हैं उसमें क्या करना जी next question number four है find the values of the letter involved in the columning continued proportions यह continued proportion है और continued proportion में उसने quantities दीजिए है three new है और three quantities में दरम्यान वरी unknown है तो इसका क्या मतलब हुआ इसका मतलब हुआ कि आपने once again question number three मौलुम किया था इसमें आपने mean ही find करना है ठीक है तो अब आप क्या लिखेंगे यहां पे solution में फर्स पार्ट आप इस तरह लेखेंगे five ratio p proportion p ratio 45 तो यहां से इनकी प्रॉडर लेंगे आप वाजेगी प्रॉडर और उसके बाद इनकी प्रॉडर लेंगे वाजेगी five into 45 जी five into 45 इसके बरबर आएगा two to five तो two to five का square root लेंगे तो plus minus 15 यही है चले इसके बाद second part है eight ratio x proportion x ratio 18 इसमें भी आपने क्या करना है इनकी प्रॉडर्ट ली तो वो आ गया मरे पास x into x और फिर आपने इनकी प्रॉडर्ट ली eight into eighteen तो जड़ा यह calculate कर ले eight into eighteen की सब्सक्राइब one ने 144 और जब आप square root लेंगे तो plus minus 12 आजेगा square root लेके plus minus 12 अब आपने working करके बतानी है next working आपने करके बतानी है तो कि आपकी calculator पे working की speed भी ठीक हो नजेए third part में कहा है 12 ratio 3p minus 6 proportion 3p minus 6 ratio 27 तो इसमें भी आप वही करेंगे के product of means means is equal to product of streams अब product of means क्या है वो है 3p minus 6 into 3p minus 6 is equal to 12 into 27 स्क्राइब स्क्राइब 3p minus 6 स्क्राइब स्क्राइब 324 अब जब आप scale rule हैंगे तो 3p minus 6 is equal to scale rule है 324 का क्या 18 यह 18 आगे है ठीक है ठीक value तो हमने पी की find करनी है तो इसका दर आपके पास 3p किसके बरबर आया है minus 6 आप उदर रेजें 6 plus minus 18 यहां से 3p आजेगा एक तो 6 minus 18 और 3p किसके बर आजेगा 6 plus 18 3p is equal to minus 12 और यहां से 3p is equal to 24 p is equal to minus 12 over 3 p is equal to 24 4 over 3 यहां से p आ जाता है minus 4 के equal और 1p की value के जाती है आजेगा 7 ratio m minus 3 proportion m minus 3 ratio 28 तो वही यहां जाता है यहां जाता है m minus 3 square 7 into 28 जाता है 196 और यहां से अगर आप square rule लेते हैं तो plus minus 14 आता है और फिर यहां से m की value के जाएगी minus 3 उधर चल रहेगा 3 plus minus 14 और फिर m की 2 value जाएगी एक आएगा 3 minus 14 और एक m की value जाएगी 3 plus 14 यहां से m की value आती है minus 11 और यहां से m की value के आती है 17 तो यह आके पास 2 m की value जो आपने मालूम करनी चीव कर ली है use आपने वही किया है formula means का hopefully यह exercise 3.3 के जो 2 questions हमने solve की हैं यह आपको समझा आगी होगी और 3.3 के पहले 2 questions हम पहले इस solve कर चुके हैं अब next topic इंशाला हम next lecture में start करेंगे करेंगे करेंगे